ओम सायराम, मेरे प्यारे बच्चे, ये समय है तयारी का, जीवन की उच्चाईयों को छूने की तयारी करो, ये समय है अपनी शक्तियों को और मजबूत करने का, सिर्फ महानता ही तुम्हारी मंजल है, जो भी हो इसे सच मानो, तुम मेरे बच्चे हो, मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ, तुम्हारे दिल की सुन्दर्ता हमेशा इस जग को और सुन्दर बनाती रहेगी, तुम्हारे अच्छे कर्मों की धूप, हर दुखी दिल को गर्माहट देती रहेगी, तुमने इस दिल की सुन्दर्ता को अपन अच्छे कर्मों से कमाया है, तुम्हारी शक्सियत, तुम्हारे चाहने वालों का जीवन भी सुन्दर बनाएगी, मैं तुम्हारे हर कदम, हर प्रार्थना को सुन रहा हूँ, मुझे तुम्हारे हर बलिदान के बारे में पता है, तुम्हारा कोई बलिदान खाली नहीं जाए प्यार और उदार्दा से जो तुम सब का ख्याल रखते हो, दो शब्द प्रशंसा के जो तुम अपने प्रिय जनों को देते हो, मुझे इन सब बातों का इल्म है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, तुम्हारा अच्छा भाग्य तुम्हारी तरफ बहुत तेजी से आ रहा है, तुम्हारी अच्छी किस्मत तुम्हारे नाम के आशिरवाद लिये तुम्हारे जीवन में आने वाली है, तुम्हे कोई कमी नहीं है, तुम्हारे जीवन में कोई कमी नहीं है, तुम हर तरहा से सम्रद्ध हो, तुम हमेशा सुखी और संपन रहोगे, तुम्हार स्वास्थ भी हमेशा अच्छा रहेगा चिंता ना करो अपने शरीर से बात करो उसको धन्यवाद दो वो लगातार तुम्हें स्वास्थ रखने के लिए काम करता रहता है बिना किसी आराम के अपने बड़ों की हमेशा इज़त करो उनके अनुपस्थती में भी जो कुछ भी खाओ उसका कुछ हिस्सा पशु पक्षी और अपने पूरवजों के लिए भी दान करो इन सब का आशिरवाद भी बहुत ज़रूरी है अपना खयाल रखो विश्वास रखो कि तुम बहुत भागिशाली हो और यहां से जीवन बहतर होता ही जाएगा सब शुब है और सब शुब ही होगा अपने साई के लिए एक बार फिर मुस्कुरा दो तुम्हारी मुस्कान मुझे बहुत बहुत पसंद है जैसाई राम